हेलो, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम बनाने जा रहे हैं मसूर दाल की खिचड़ी, वो भी कच्ची कैरी के साथ। अगर आप लोग को हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे। खिचड़ी बनाने के हमने यहाँ लिया हाफ कप मसूर का दाल, एक कप चावल, एक कप चावल लगभग डेढ़ सौ ग्राम। अभी हम दोनों को अच्छी तरह से दो तीन पानी में धो देंगे। अभी हम एक बर्तन में डालेंगे पानी। डेढ़ सौ ग्राम चावल में हम एक लीटर पानी डालेंगे, क्योंकि नया चावल पानी ज़्यादा सोखता है। हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल देते हैं हम इसमें। अभी हम धोए हुए चावल को डाल देंगे इसमें। अभी दाल को डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। नमक डालने के बाद हम इसे चला देंगे, जिससे कि हमारा दाल चावल नमक पानी सब अच्छी तरह से मिल जाए। अभी हम इसे ढक देंगे बॉयल आने तक के लिए। देखिए खिचड़ी में बॉयल आ चुका। अभी हम ढक्कन को बाहर निकाल लेते हैं। अभी हम इसमें कैरी को डाल देते हैं। एक कैरी को हम पहले ही धो के छील के काट के रख लिए थे, तो डाल देते हैं इसमें। कैरी डालने के बाद हम इसे चला देंगे। ये खिचड़ी बहुत ही लाजवाब होता है। तो देखिए लगभग तैयार होने का है हमारे खिचड़ी। ये अभी एकदम गाढ़ा हो गया है। ये खिचड़ी बनाने में दस मिनट का टाइम लगा है। खिचड़ी हमारा तैयार है। अब एकदम गाढ़ा हो गया है जैसे मुझे चाहिए था। अब हम इसे ढक्कन डाल के और उतार के रख देते हैं। तड़के की तैयारी कर लेते हैं। कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। तेल गर्म होने के बाद हम उसमें डालेंगे जीरा। जीरा को चटकने देंगे और काला राई डाल देते हैं हम इसमें। मसूर दाल के साथ बनाए इसलिए राई डालना ज़रूरी है इसमें। तो राई जीरा दोनों डाल रहे हैं हम। हमारे खिचड़ी में अच्छा स्वाद आए इसलिए हींग डाल देते हैं। हींग को भी हम तेल में अच्छी तरह से फैला देंगे, जैसे कि हींग हमारा अच्छी तरह से पक जाए।
अब हम इसमें डालेंगे कूटे हुए गार्लिक। छः से सात गार्लिक हम अच्छी तरह से कूट के पहले रख लिए थे। गार्लिक को भी हम तेल में अच्छी तरह से मिला देंगे। हरी मिर्च डाल देते हैं, दो कटे हुए हरी मिर्च, बारीक कटे हुए हरी मिर्च, एक प्याज। प्याज को भी हमने बारीक बारीक ही काटा है। प्याज को एकदम गोल्डन नहीं करना है हमें। ये खिचड़ी सीजन में बनने वाला है, क्योंकि कच्ची कैरी तो हमेशा नहीं मिलता है, यही सीजन में मिलता है। हाफ टेबल स्पून मिर्ची पाउडर डाल देते हैं इसमें। अगर आप लोग को तीखा ना पसंद हो तो एक ही चीज़ डालें, या तो मिर्ची पाउडर डालें या हरी मिर्च डालें। मिर्ची पाउडर डालने के बाद अच्छी तरह से हम इसे मिला देंगे। देखिए तड़का हमारा तैयार है। अब हम खिचड़ी में डाल देते हैं इसे। आप लोग भी ये खिचड़ी घर पे बनाइए, बहुत ही लाजवाब होता है खाने में। बनाइए, खाइए, अच्छा लगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। अगर आप लोग को हमारी वीडियो पसंद आया हो, ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दे।